एक व्यक्ति हेलो स्वेल कम बाक तो फिसे लेक्षा हम लास जो लेंग चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें लास वीडियो में दिखा था कि हमने काटिशन में कुछ रूज से रेगुलेशन पढ़ रहे हैं इससे हमने इस चीज़ सीख लिया थे कि भाई काटिशन में होता क्या ह है उसमें क्या चीज़े होती है किसके बारे में बात होती है लेंस का फॉर्मूला पढ़ा फिर उसके बाद हमने यह देखा कि फोकलन किसका पॉजिटिव किसका नेगेटिव होता है कॉन्वेक्स का पॉजिटिव होता है कॉन्वेक्स ही कनवर्जिंग होता है कॉनकेव ही सबस्ता क्योंगे से शुरुआत करते पहले हम लेंस फॉर्मुला लिख लें यहांपे काम आएगा लेंस फॉर्मुला करता 1 ë एक्वस 2 1 upon V – 1 upon U ± प्लस माइन्स अभी को याद होगा और एक फॉर्मुला संप लिए लिए अपॉन यू और एक फॉर्मुला होता है एक फॉर्मुला हो गया था यह तो अगर फ में नहीं रहेगा तो पावर डायप्टर में नहीं आएगा अब यह तो तयारी हो गई इंग्रिटेंट्स है रहोगे चलो हम बनाते है निूमरीखल बनाते सबसे प्रिवें क्लासे पढ़ लियाए इसके देखने वरेंगे Of लिटे कर लिए इस सब्सक्राइब लेंग एक जरूर हो तो जो हम सभी चीजों को एक साथ कि यूज करने वाले अब यह जो निमर्यकल हम सुछ करेंगे हैं तो मैथामार्टिकल निमर्यकल निमर्यकल है बैलिवेली है जो आपको मैगनीटीव आंसर निकलना है पर मैं इसको औरली होगा करके बता दूँगा वैस के यह गार यहां पर यह बन गया एक टू यह बन गया चीटू वह कह रहें ऑब्जेट काहां फेंट से प्लेस्ट हुए चलो मतलब लेंस से 20 कि सेंटी मित्र प्लेस नहीं स्यावाइग कोश्यंग पढ़ता हूं अगर हम गीवन बनाते है चले इसका वो करें ऑब्जेक्ट प्लेस ऑबजेक्ट में रहोता है यह वह होता है ना अब्ऑजेक्ट इस्टेंस ऑफटेंटीव होता है हमेशा तो माइनस 20 सेंटिमेटर बन गया उसके बाद एक रहे है रहे हैं फचनों प्रिंसिप लेंट है को पर तो मिका तो बताइयगा पॉजिषंट क्या रहा है रहता हैं इसका पॉजिए तो इमेज का बोजिशन नहुंत करते हैं its image का पीजिशं नह頭 चांभ मतलब इसका है किए इमेज़ कि ट्रwas से बता सकता हो कैसे ऐसा नहीं कि लिए है लॉजीक लगा रहे ठीक है लन नहीं किया है क्या करें फोकल लेंट 10 cm है चलो बना दिया हमने 10 cm एक चीज़ हमने पढ़ी है कि अब क्या कहरें ऑब्जेक्ट का सेंटर क्या से होगा ऑप्टिकल सेंटर सी होगा ना तो 20 cm मतलब 10 20 cm अब्जेक्ट का प्लेस है अब्जेक्ट सेंटर और करवेचर पर प्लेस है लेंज कैसा है एक चीज़त यहीं कनफॉर्म हो गई करती सरघंट जब को सेंटर और करवेचर पर होता है तो इमेंघ बी सेंटर इंट्र करनेगा मतलब अगहर आए जितन तरदी ौशdefense है क्योंकि center of curvature पर जब object होता तो image भी center of curvature पर बनती है और focus तो बता दिया 10 है तो यह भी 10 रहेगा यह भी 10 रहेगा इमेज कितना रहेगा 20 रहेगा negative positive positive रहेगा क्योंकि right-hand side में सर बन गया सर इसके height कितनी रहेगी जो object की height है वही image की height रहेगी ऐसा क्यों because object का जो height होता है h1 when placed at center of curvature वो same size का image बनता है at the same center of curvature that is h2 यादा रहे है आपने rate diagram जब बनाया था तो उसमें जो conclude किया था जो आखरी में हमने chart बनाया था जिसमें हमने different position of object position of image और उसके nature के बार में लिखा था तो यह यह जो point अपने cover किया था object placed position at center of curvature image formed at center of curvature उसके पाद nature real and inverted real and inverted इसके पाद size same size as the object यह बनाया था मतलब answer बन चुका है यहाँ पर तो अगर मैं कहूं क्या answer कितना रहेगा h2 कितना रहेगा h2 will be 5 cm that will be minus q की minus 5 cm होना चाहिए क्योंकि principal axis की नीचे image का distance कितना होगा साथ 20 cm क्योंकि center of curvature पर अब देखो मैं numerical अभी तक लिखा भी नहीं पर 100 हो चुका है मतलब मुझे पहले आ चुका है तो इसके लिए सब्सक्राइब करते हैं अब हम इसे सौल करते हैं जो हमने आंसर बनाया है हमारे concept के तूझ जो आंसर बनाया है क्या यह सही है या फिर गलत है अब हम मैतेमेटिकली देखते हैं ठीक है तुमारा yeah solution गाहिए क्या कहेंगहे वरन अपॉन एफ़ इक वरन अपॉन वी माइनेस वरन अपॉन यू यह फॉर्मिल्ले क्यूं लिए उसकी है या मैं वी फाइंड करना ए अपप ये यू पते तो बी आ जाएगा आ जाएगा चलो वैल्यू पूट करता है बन अपॉन एफ एफ कितना है 10 cm पॉजिटीव ए नेगेटिव सब्सक्राइब क्योंकि फोग्वेक्स लेंस से सब्सक्राइब कानवर्जिंग लेंस वन अपॉन टेन वी अपॉन वी माइनस वन अपॉन यू कितना है 20 है कैसा है नेगेटिव सब्सक्राइब क्योंकि यू इस ऑन दे लेफ्ट है तो यह बन जाएगा माइनस 20 एक चीज अमें ध्यान लगना है यहां पर देखिए इंपॉर से बना हुए ना ओंटो फार्मूल का इंबिल्ट है वह नेगेटिव हमेंचा ही नहें रहां अब आपका जो यू का यह ब्लु हैगा यू पॉजिब रहां यह पॉजिटिव रहा स्गें रापीट रिटा थेंनस 20 से ख्यू यूकि वैल्यू 15-20 है और यहां भायनेस यह formula के minus है it will be minus 20 तीक इती विल भी-20 अब solve करते हैं 1 upon 10 equals to 1 upon V minus minus यह plus हो जाएगा minus minus plus हो जाएगा तो 1 upon 20 बन जाएगा इस 1 upon 20 को shift कर दो तो क्या बन जाएगा 1 upon V equals to 1 upon 10 positive यह 1 upon 20 plus है इस तरब जाएगा तो negative हो जाएगा that is 1 upon 20 हो जाएगा तो V 1 upon V equals to LCM कित्ता था है 20 आएगा 10 or 20 कल से 20 आएगा यह बन जाएगा 2 यह बन जाएगा 1 हाए ना कि solve करते है 1 upon V equals to 2 minus 1 1 upon 20 inverse करते हैं क्योंकि हमें V की value जाए तो V बन जाएगा V equals to 20 cm यही आंसर हमने प्रेडिक्ट किया था आंसर देखे 20 20 positive है sign permission भी एक्टम पॉफेक्ट आया पॉजिटीव है मतलब आंसर सही है कैसे सही है अब मैंने कैसे चेक कर लिया क्योंकि V जो होता है convex में वी हमेशा राइट साइड में सौर्ण जो इमेज होता है वह हमेशा राइट साइड में बनता है एक केस छोड़के ठीक है पर वह केस तो है नहीं तो पॉजिटीव आना चाहिए तो पॉजिटीव आया तो एकदम अब m equals to h2 upon h1 कीजिए यह फिर m equals to v upon v upon u कीजिए अब यह देखेगेगे किया पिर फिर समझ देते हैं आपस दो फॉर्मिला था किया है M equals to V upon U, यह पहला formula था, दूसरा formula था, M equals to H2 upon H1, हमें find क्या करने है, H2 find करने, हमारा पास H1 है, हाँ है, हाँ है, हाँ है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, H1 है, H2 हमें find करने M नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, पर हमें V है, U भी है, तो आप यह formula यूज करके पहले M find कीजिए, फिर M की value यहाँ पर put कीजिए, फिर इससे solve कीजिए, ऐसा कर सकते है, क्या कहरें हमने, फिर से सुनो, first step, यहाँ पर इमेज का height है, जो find करने का पहला तरीका क्या है, two different ways है, पहला तरीका, V और U हमें पता है, V हमने find कर लिया, U हमें पता है, तो उससे आप पहले M निकाल ल है, तो H2 आजाएगा, अब इस तरीके से find कर सकते हो, यहाँ फिर आप second formula कैसे use कर सकते हो, यहाँ पर बनाया था, special case, left hand side equal, right hand side equal, यह बन गया V equals to U upon H2 upon H1, यह सीधा-सीधा formula उसका सकते हैं, हाँ है ना, सीधा-सीधा formula, तो कैसा बन जाएगा यह formula, मैं यह formula यूज करता हू हो, तो बन जाएगा, H2 फाइंट करना ना, तो H1 को यहाँ पर shift कर देंगे, यह बन जाएगा, H2 equals to H1 into V upon U, H1 को shift कर दिया, H2 फाइंच करना, H2 होगी, H1 कितना है, 5 cm, positive या negative, positive रहेगा, positive Q रहेगा, principle axis की उपर है, positive रहेगा, V कितना है, V20 है, positive है, positive है, positive है, तो यह positive 20 हो यू कैसा है, यू negative है, positive है, negative है, तो यह minus 20 हो गया, minus 20, याद रखना है, sign symbol, positive, देखो है, हमेशा है, कोई भी अगर numerical value लिख रहा हो, तो positive, negative के बारे में बात कर रहा हो, यू कैसा है, यू negative है, minus 20 है, तो minus 20 है, लिखना ज़रूरी है, इसे 20 नहीं लिखो गया, अब solve करते है, 20-20 काट होगे है, minus sign उपर चले गया, तो यह बन जाएगा, minus 5 cm, answer सही, गलत, सही है, कैसे सही है, क्योंकि image दीखिए सर, center of curvature पर, sorry, object center of curvature पर, image भी center of curvature पर बनेगा, और image कैसा है, principle axis की नीचे है, यह negative sign के show कर रहा है, negative sign यहीं तो show करता था, partition method में, अगर आप height principle axis की नीचे calculate क answer आया है, तो मतलब हमारा answer है, वो सही है, क्योंकि image हमारा justify कर रहा है, हाँ है ना, अब यह कैसे, इसलिए हमने कहाता है, कि जब आप ray diagram की numericals बनाते हो, तो एक rough में ray diagram बनना हो जाए, यह particular जिसा, lens का diagram होते है, बन गया, इससे क्योंकि पहले ही clear होगे, कि answer हमारा सही आएगा या गलत हैगा, तो मैं अपना cross से कहीं पर कर सकता हूँ, उसके लिए क्या है, जो ray diagram ने बनाएते, जो अपने मस्ती मज़ाग में ray diagram बनाएते, ठीक है, not with the scale, अपने scale से नहीं बनाया, बहुत सारे बच्चों ने बनाया भी नहीं होगा, उन्हों में लगा होगा है, कुछ नहीं होता, बन जाएगा, पर देखिए, अब यूज हो रहा है, अगर आपने वहाँ पर नहीं से कहा, ray diagram बनाना कि उसका, यूटिलाइस कहा, conclusion कहा, सभी ray diagram को तो इस question में आपका दिक्कत हो जाएगा, अब यह तो चीज क्लियर है, यह तो बहुत simple question था, जब exam में question घुमा फिर आगे आएंगे, तो क्या बन पाएगा, नहीं, उसके लिए ray diagram बनाना बहुत important था, ठीक है, अगर आपने अभी भी नहीं बनाया तो बना लीजिए, चीज़े क्लियर है, तब दोनों तरीके से इसे यूज़ कर सकते हो, हाँ है ना, चीज़े क्लियर यहां तक, ओके, अगर हम बात करते हैं, चलो, इसी lens का हम अगर focal length के बात करते हो, focal length, अब पूछा तो नहीं है, पर हम बता देते हैं, यही calculate करते हैं, कि इसका, sorry, focal length नहीं, इसका power calculate कीजिए, इसी question में, अगर हमने add कर दिया, power calculate कर लीजिए, इसका power calculate करना पावर का formula हमने क्या पढ़ाता, सभी को पता, learn हो गया होगा, power equals to 1 upon f, हाई ना, तो question क्या होगा, 1 upon f कितना f है, 10 cm, तो 10 लिख दी हमने, सही होगा, गलत होगा, क्यों गलत होगा, क्यों गलत होगा, क्यों गलत होगा, क्योंकि सर, एक चीज़ है, f कैसा होना चीज़, सर, f meter में होना चीज़, और यह f कैसा given है, 10 cm में given है, तो यह तो valid ही नहीं है, सर, answer गलत होगा, हमारा, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले, पहले focal को, focus को, focal length को, हम meter में convert करेंगे, 10 cm को, meter में convert करना है, कितना cm में 1 meter होता है, 100, divide by 100 कर दिये, तो कितना बन जागा, 0.10, sorry, 0.1, 0.1 meter ब क्लिए रहे, अब, 0.1 है, अब हम लिख सकते, 1 upon focal length 0.1, क्योंकि focal length कैसा होना चीए, meter में होना चीए, अभी सब डिवाइट करों को, तो क्या आएगा, 10, 10 ही आता है, आया ना, 10 ही आएगा, of course, 10, 10D, क्या बनेगा, 10D, आया ना, 10D बन जाएगा, चीज़े क्लिए रहे, समन सेंटिमेटर यूज नहीं किया, हमने क्या क्या, हमने उसको पहले मीटर में convert किया, क्योंकि formula कहता है, power equals to 1 upon f, but f should be in meter, अगर ये मीटर में नहीं होगा, तो आपका question नहीं बनेगा, ये चीज़े clear है, हाय ना, इसे पर कुछ numerical है, और एक numerical हम देखते हैं, इस पर, इस पर और एक numerical बनाते है, ओके, एक पावर करेंगे, छोटा सा numerical है, जो पावर, ये तो लेंस का, आपको समझ में आ गया होगा, एक पावर का numerical बनाते हैं, पावर का numerical बनाते हैं, याद कर लेते हैं, पावर में क्या बढ़ा था, पावर का फिर कंबाइंड फॉर्म, कंबाइंड निकाला है, तो क्या करो, पी बन प्लस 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 पी थरी, उसे एड़ कर दो, सिधा बन जाएगा, यही ता, पावर, अब उन्होंने एक क्वेशन बनाएं, एक छोटा सा क्वेशन है, क्वेशन में क्या का है, थ्री लेंस हैं, त्री लेंस, त्री लेंस है, इनका पावर है, पहले लेंस का पावर 2D सेकेंड लेंस का पावर 2.5D और थर्ड लेंस का पावर है 1.7D ठीक है और उन्हें क्या पूछा हम से आरे कैप्टी न रो कैसा रिखा भाई रो में रखे अच्छा अंदलब कुछ अगर मान लेते हैं पॉजिटिव पावर है तो कुछ इस तरीके से होगा यह फर्स पूछा है तो टोटल पावर है इसका कॉम्बिनेशन पूछा है सिंपल फॉर्मूला टोटल पावर इकोस्ट्यू पी एट प्लस पी टू प्लस पी थरी क्या रहें जाएगा यह टीस टू प्लस 2.5 प्लस 1.7 कि तो बने जाएगा यह 71221 केरी 2226 36.2 तो कमांट पावर क्या ह की पैए ना कम्बाइट पूछा था ना कम्बाइट पावर क्या होताएगा प्लस पी टू प्लस पी थिया सभी लेंस के पावड कर दीजिए पटाइगे अगर हम बात करते हैं इसका हम कहते जो फुर्स लेंश इसका मिनटई है तो कैसे हम फॉर्मूला से हो जाता पर सिहां नहीं, 4.2 नहीं बनता, यह क्या बन जाता, माइनस 2 प्लस 2, 2.2D, 2.2D बनता, है न, 2.2D बन जाता, इन दोनों को प्लस किया, 4.2 आ गया, 4.2 में से माइनस रुकिया, 2.2 बन गया, है न, इस तरीके से, अगर पावर नेगेटीव होता है, तो, जीज़े के लिए सिंपल एडिशन करना है, और कुछ नहीं, सिंपल पावर के केलकुलेशन ही, आप चला ठीक है, बागी जो नुमरीकल से हम और आगी करेंगे, और व्रारेटी जो नुमरीकल से हम स्टुड़ी कर करता है और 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 कॉन्वेक्स में वराइटी भी देखेंगे ठीक है थैंक यू